Vicky Kaushal की फिल्म surgical Strike सिनेमाघरों में दोबारा रिलीज हो रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ शिवानी। Uri इस साल की रिलीज होने वाली पहली फिल्म थी और कबीर सिंह से पहले तक साल में कमाई के मामले में भी बड़ी बनी हुई थी। इस फिल्म ने देश भर में 245 करोड़ रुपए और दुनिया भर में 342 करोड़ का बिजनेस किया। इसे 26 जुलाई यानी कि कारगिल चौक के अवसर पर फिर से रिलीज किया जाएगा और ऐसा महाराष्ट्र सरकार के आदेश पर किया जा रहा है। आपको बता दें कि 1999 में इंडिया पाकिस्तान के बीच कारगिल में 60 दिन तक चली लड़ाई 26 जुलाई 1999 को खत्म हुई। इंडिया पाकिस्तान को ढकेल कर अपने इलाके पाने में कामयाब रही, इसलिए जीत इंडिया की मानी गई। इसी जीत की खुशी में भारत सरकार ने 26 जुलाई को Kargil Diwas मनाने की घोषणा कर दी। इसी Kargil Diwas के उपलक्ष्य में महाराष्ट्र के 500 सिनेमा घरों में ये फिल्म दिखाई जाएगी, जहां इसे फ्री में देखा जा सकेगा। इस खबर की पुष्टि करते हुए मुंबई मिरर से हुई बातचीत में फिल्म के प्रोड्यूसर रोनी स्क्रूवाला ने बताया कि इस फिल्म को बनाने के पीछे आइडिया ये था कि इसे देखने के बाद हर भारतीय का सीना गर्व से ऊंचा हो जाए और वो इस मुहिम का हिस्सा बनकर खुद को सम्मानित महसूस कर रहे हैं, जिसके तहत कारगिल विजय दिवस के अवसर पर यह फिल्म राज्य के 500 theatre में दिखाई जाएगी। तो वहीं फिल्म के डायरेक्टर ने भी कहा था कि अगर ये फिल्म देखते समय किसी एक इंसान के अंदर भी आर्मी ज्वाइन करने की इच्छा जगती है तो ये फिल्म सफल हो जाएगी। और एक फिल्म मेकर के लिए सबसे बड़ी बात ये होती है कि वो अपने काम से अगर किसी को प्रेरित कर पाता है तो आपका काम सफल हो जाता है। Kargil Diwas को महाराष्ट्र सरकार काफी धूमधाम से मनाने जा रही है। Uri की रिलीज के अलावा कई कार्यक्रमों को भी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। हालांकि सभी जानते हैं कि फिल्म Uri ने बॉक्स ऑफिस पर काफी धूम मचाई थी और Vicky Kaushal के अभिनय ने इसमें चार चांद लगा दिए थे। आपको बता दें कि 18 सितंबर 2016 Uri जम्मू कश्मीर एलओसी के पास भारतीय सेना के हेड बेस कैंप पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया था। इस हमले में हमारी सेना के 19 जवान शहीद हो गए थे। वहीं इसे देश के सेना पर होने वाला सबसे बड़ा हमला माना गया। वहीं इसके जवाब में इंडियन आर्मी ने पाकिस्तान में surgical Strike करके दिया और ये फिल्म Uri उसी पर आधारित है। तो जिस तरह से हमने आपको बताया कि Uri फिल्म जो कि 2019 की सबसे पहली फिल्म थी और अभी तक जिस तरह से Uri ने कमाई की थी, आपको बता दें कि शाहिद कपूर की फिल्म से भी ज्यादा Uri ने कमाई की थी। हालांकि शाहिद कपूर की फिल्म जब आई उसके बाद कहीं ना कहीं Uri बॉक्स ऑफिस पर थोड़ी सी पीछे चली गई, लेकिन जिस तरह से कल यानी कि 26 जुलाई को Kargil Diwas के अवसर पर महाराष्ट्र सरकार इसे एक बार फिर रिलीज कर रही है और 500 थिएटरों में आप इसे बिना पैसे के देख सकते हैं। तो ऐसे ही तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए आप हमें यूट्यूब पर Subscribe करें और आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।